जी, तो अब हम अपने next page की तरह बढ़ेंगे, उस पर question number two है, write these sentences correctly, कि जो sentences है इनको correct करके लिखें, दरूस्त करके लिखें, my hair is short, ठीक है, my hair is short, अब इसमें क्या है, जो my है, my का जो m है, उसको हम लोग capital लिखेंगे, क्योंकि जब भी कोई sentence बनाना हो, तो आपने उसका जो beginning alphabet है, उसको हम लोग capital रखते हैं, ठीक है, अब जो my है, इसमें small है alphabet, और हम क्या करेंगे, इदर capital लिखेंगे, am capital, my hair is short, और short के बाद हम लोग full stop लगा देंगे, क्योंकि full stop का मतलब है कि ये sentence complete हो चुका है, अब हम अपने दूसरे sentence की तरफ बढ़ेंगे, I have long legs, I have long legs, और यहाँ पर भी आपने देखा है, कि जो I है, वो small है, तो हम इदर क्या करेंगे, capital लिखेंगे, और legs के बाद क्या लगाएंगे, लेक्स के बाद क्या लगाएंगे हम लोग, full stop, very good, अब हमारा जो third one है, this is my sister, अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, T को capital में लिखेंग और sister के बाद क्या लगाएंगे हम लोग, full stop, अब जो fourth, fifth और sixth one जो है, वो आप लोग करेंगे, she is three, she is three, अब इसमें आपने क्या करना है, जो S है, इसको क्या करेंगे हम लोग, very good, capital में करेंगे, और end पे क्या करेंगे, wow, full stop, good, अब जो V है, we have a big dog, अब इसमें वी को क्या करेंगे, W को, शाब बाश, और डो के बाद, full stop, अब last one, my sister plays with her doll, अब इसमें माइक का क्या होगा, M, capital, और डोल के बाद, full stop, very well done,